नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Ramesh Agarwal, general laparoscopic laser proctology surgeon, Mukat hospital sector 34 से। आज हम फिर एक नया एजुकेशनल वीडियो के साथ आपसे कुछ जानकारी साझा करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है varicose veins. Varicose veins basically जो पाँव के नीचे के पाँव के जो नसें होती हैं, जब वो फूल जाती हैं और उनमें फुलावट आती है, swelling लगती है, तो उनको हम varicose veins कहते हैं। Varicose veins होती है कई सारी ग्रेडिंग में होती है, grade one, grade two, grade three, grade four, depending upon उनका साइज़ पे, सिम्टम्स क्या है पेशेंट्स को। बेसिकली varicose veins क्यों होती है? Varicose veins होने का मुख्य कारण एक तो ये होता है कि जिन पेशेंट्स में लंबे समय तक खड़े रहने की टेंडेंसी रहती है, प्रोलोंग स्टैंडिंग रहती है, जिनका काम बहुत ज़्यादा वजन उठा के चलने का, प्रोलोंग स्टैंडिंग का है, लाइक कंडक्टर, टीचर्स, ऐसे पेशेंट्स जो होते हैं बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं varicose veins के लिए। पोस्ट प्रेगनेंसी भी varicose veins फीमेल्स में देखने को मिलती है, because या फिर कोई अंदर ट्यूमर हो, पेल्विक ट्यूमर हो, उसके कंप्रेशन की वजह से भी कई बार varicose veins होती है, नसों पे दबाव पड़ता है जिससे ऊपर की नसें फूल जाती हैं और बहाव होता है खून का, वो कुछ हद तक ब्लॉक हो जाता है। ऐसी स्थिति में जब पेशेंट को पाँव में फुलावट लगती है इनिशियली, कुछ कंडीशंस में रात को सोते समय बहुत ज़्यादा दर्द होता है, एकिंग सेंसेशन होते हैं, पेन होता है पेशेंट्स को, चलते फिरते समय थोड़ी थकावट लगती है और कुछ कुछ कंडीशन में जब थोड़ी एडवांस स्टेज हो जाती है तो कई बार पेशेंट ब्लीडिंग करके भी प्रेजेंट करते हैं या फिर कोई अल्सर बन जाता है घाव पाँव के निचले हिस्से में मीडियल साइड में, तो वीनस अल्सर जिसे हम कहते हैं, मुख्यतः ये एंकल जो टखना होता है उसके आसपास जो अल्सर बनता है, मोस्टली वीनस अल्सर जिसे हम कहते हैं, उसकी वजह से होता है। मोस्टली अगर आप इस तरह की कोई तकलीफ़ से प्रभावित हैं, ग्रसित हैं, तो अपने नज़दीकी सर्जन को ज़रूर दिखाएं एक बार। एक ओपीडी बेस्ड टेस्ट होता है जिसे हम अल्ट्रासाउंड वीनस डॉपलर कहते हैं। एक सिंपल टेस्ट है जिसके द्वारा आ, करके हमें पता चल जाता है कि पाँव में जो नसों की स्थिति है, वेंस की जो स्थिति है वो कैसी है, रुकावट अगर है तो कहाँ पर है। बेसिकली जो परफोरेटर्स होते हैं, यानी एक तरह से कहें कि सुपरफिशियल टू डीप जो वेंस होती हैं उनके बीच में कुछ परफोरेटर होते हैं, अगर वो इनकम्पिटेंट हो जाए यानी वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहे हैं तो उस स्थिति में भी varicose veins बनती है। या एक जो ऊपर जंक्शन होता है सुपरफिशियल टू डीप वेंस का, वो अगर प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, उनके वाल प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं, तो उसकी वजह से भी varicose veins पेशेंट्स में होती है। सिंपल अल्ट्रासाउंड वीनस डॉपलर जो ओपीडी बेस्ड इन्वेस्टिगेशन है और सर्जन क्लिनिकली एग्जामिन करके भी डायग्नोज कर सकता है varicose veins पेशेंट्स को है। और इसको Prevention के उपाय तो ये है कि एक प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग जो है ऐसे पेशेंट जिनमें है उनको अवॉइड करनी चाहिए। महिलाएं जो हैं जो हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में इंगेज होती हैं, कंडक्टर्स हैं, टीचर्स हैं, तो वो लोग जो है कोशिश करें कि बहुत लंबे टाइम तक स्टैंडिंग ना रहें। इन केस अगर रहना भी पड़ता है तो इसके लिए स्टॉकिंग्स आती हैं, जो कि आपके ग्रेडिंग के अकॉर्डिंग हम प्रेशर उसमें प्रिस्क्राइब करते हैं। Pressure type level one, level two, level three pressure की ग्रेडिंग्स की स्टॉकिंग्स आती है, जिनको पहन करके कुछ टाइम के लिए उन नसों को दबाया जा सकता है, फर्दर बढ़ने से रोका जा सकता है और सिम्टम्स में जो पेन होता है, थकान होती है या फिर फर्दर अल्सर जो बनता है उसमें कुछ हद तक रिलीफ मिल सकता है उसमें। पर मुख्यतः अगर जिन पेशेंट्स में ऐसी प्रॉब्लम है, अल्टीमेट और परमानेंट सॉल्यूशन जो है surgery ही है। surgery जो है मुख्यतः varicose veins में आजकल जो most of the common procedure है that is laser surgery हम करते हैं, also called as endovenous laser ablation E V L A। उसमें एक बहुत ही छोटे से कट के द्वारा जो पाँव के निचले हिस्से में एक, हम उसके थ्रू कैनुला डाल करके लेज़र फाइबर इंसर्ट करके जो varicose veins हैं उनको लेज़र रेज के द्वारा हम फाइब्रोसिस कर देते हैं उसमें, जिसकी वजह से वो varicose veins जो है ख़त्म हो जाती हैं। या फिर आजकल जो एक न्यू टेक्निक है रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन, RFLA बोलते हैं उसको, रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन के द्वारा भी जो फुली हुई या परफोरेटेड जो इनकम्पिटेंट हैं या जो सैफनोफेमोरल जंक्शन जो इनकम्पिटेंट होता है, इसमें लेज़र के द्वारा या रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन के द्वारा हम उसको करेक्ट कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। ऐसे पेशेंट्स जो लेज़र या रेडियो फ्रिक्वेंसी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ऐसे पेशेंट्स में ओपन प्रोसीजर भी एक होता है जिसमें कि हम सुपरफिशियल वेन को ट्रेस करते हुए उसको निकाल देते हैं ताकि फ्यूचर में पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम फिर से ना हो। दोनों ही स्थिति में लेज़र फ्रिक्वेंसी और रेडियो फ्रिक्वेंसी में ninety two ninety two percent success के चांसेस रहते हैं, बशर्ते कि पेशेंट जो है स्टॉकिंग्स वगैरह या डॉक्टर द्वारा जो बताए गए परहेज़ है उनका सावधानी रखें, ध्यान रखें। इसके अलावा जो varicose veins में है, आपको सावधानी बस ये है कि लंबे टाइम तक खड़े रहना अवॉइड करना चाहिए, स्टॉकिंग्स पहननी चाहिए, रात को सोते समय पाँव के नीचे एक तकिया रखें जिससे कि थोड़ा आपको जो वेन का जो नस ब्लड का बहाव है वो हार्ट की तरफ हो तो नीचे पूलिंग कम होगी, तकलीफ़ कम होगी आपको। फिर भी अगर कोई किसी तरीके की varicose veins से या नसों में फुलावट की समस्या से आप ग्रसित हैं तो ओपीडी टाइम में आप कभी भी Mukat Hospital आ सकते हैं, सलाह परामर्श कर ले सकते हैं। धन्यवाद।